इक बड़ी वार्दात वाप्री है जिते जबीन पिछ एक रिटार्ड सब इंस्पेक्टर नू बेरैमी नाल मार देता क्या है जिस दी पत्नी दा उझे रिष्टेदारां देनाल जमीन नी विवाद चाल रहा सी अक्सर ही रिष्टेदारा नल चगड़ा हुंदारेंदा सी ते फिर जमीन नू लाके कोट ते वीच केस वी गया जिस दी सुनवाई भी हुई कोट वी जजे केस चाल रहा सी पर इसे वी चाले एक दो में तिना एक दुझे नू मारन ते उतारू हो गिया ते जमीन ते कभजा करन दी कोशिश करन लगिया जो तो एक तिर देवलों जमीन ते खेती कीती गई ता दुझे ते ने फसल कटन तो मना कर दिता एसे नू लाके एस सारा विवाद शिरू हो गया पिर जो दो रिटार्ड सब इंस्पेक्टर अपनी पतनी दे नाल कई होर पिंट दे बंद्या नू लाए के रिष्टेदारां दे कार पहुंचिया नाल ना दे हथ्यार भी सन हाला कि एक अबजा लेन गए सन पर उथे दुझी तिर देवलों इना दे उते हमला कर दिता जानदा है जिस दुरान रिटार्ड सब इंस्पेक्टर अपनी प्रकाश नो भी 60 लागतिया ने सु रिष्टेदारां दे वलों ये थे रिटार्ड सब इंस्पेक्टर नो कोट-कोट के मौद दे काट उतार दिता क्या है पतनी ते उस दे बाकी साथी भी बुरी तरह जखमी ने जो हस्पिताल दे विच जेरी इलाज ने इस सारा मामला चौन्ती कनाल 11 मरले दी जमीन दाय जिते दो पैना दा आपसी रिष्टेदारां दे नाल विवाद चाल रहा सी जिनना में चो एक कैसर रिटार्ड सब इंस्पेक्टर दी पतनी सी जदो वियना ने अपनी जमीन दा कपजा मंगे आता हमेशा लड़ाई हुई पर हुने लड़ाई अन्य वद गई के थे रिटायर्ड सब इंस्पेक्टर ने विठान लया क्यों कबजा लेके रहेगा ते पतनी दे नाल पिंट दे बंद्यानों इकठा करके रिष्टेदारा दे कार पहुँच गए पर उथे जाके उल्टा ही होया रिष्टेदारा दे वलो ही एथे रिटायर्ड सब इंस्पेक्टरों परकाष्टी पुरी तरा कुट मार कीती गई ते कोट कोट के इसनों मौत दे काट उतार दिता पतनी ते बाकी सारे साथी भी पुरी तरा जखनी होई ने फिलाल पुलिस ते वलो मामला दर्ज कर ले गया है ते कारवाई ती काल आखी जारी है एदास दिये के मामला तोहाना दे पिंड़ पिर्थला दा दस्या जारे जिते जमीनी विवाद दे करके एक रिटायर्ड सब इंस्पेक्टर नो ही मार पिता किया है फिलाल पुलिस ने लाश नो कबजे चल्लाले से अकेदी कारवाई कीती जारी है यह कई साल गेंगा मुषकत खातीक जमीन थी यह चार भाई थे हैं पत्राम मलू जोरा और यह आलो बांफुल ज्यां भीशव चारू अधम कर दो कोऊ जगडा निहीं था बाद बाद यह मैंफूल गजार्टका यह मंनफूल का लड़का यह मनफूल गजरने का बादु में माझाप लिए परकास सरसे बाड़ा आपके शाडियां और भी साड़ी जमीन आपका नाव करवा ले कर आद बाद में बाद जमीन खाली पड़ी असाब मुदार्खत घड़िया है बैए जमीन विजह भी विज दो एक जमीन हम आपनी जमीन मुष्कत करते हैं ने डाने मना लि करने लागे हैं तो सतर साल है भीजदनी जब हमारी उमर होगी इंग हसाब करने लागे भी तुम यह जमीन जो बिल भीज़ी तक्सीम कर लो यह उंपर कास नहीं मानना यह बोले मैं तो यह जमीन शड़के लोगा यह लेगा कोर्ट में केस हो गया सेटे आईगी हो कई बरी पं अब यह जब फेर सोट हम शोट होगे यह बाज जो गोडी भी चले सरदारों ने यह सुनना मियूं है वैं तीन लाख रपे में ठेका करें उपरकास नहीं जीरी लगवा दियो और जमीन विजा दियो और यह तंबू भी लेथा साथ में यह जगड़ा है तो क्या उम्परका कौन है और कभजा क्यों लेना चाहता है तो कि आपके साड़ा जमीन है यह फड़ी का दन अनियों सद्या करें अब परिवार कठेश क्यार भाई वह यह आप ज़्जा निवी तक्रिम कराओ यह परकास नहीं मान रहा था और सारे सेमत थे आज यह कभजा लेने के लिए यह पर जमीननी विवाद के अंदर जो है यह कोई पर अपनी बाणे वगएरा के लिए इस बारे में विवाद हुआ है अभी हम जांच कर रहे हैं भी कोई ब्यान आसिद नहीं हुआ है जैसे ब्यान आसे लोगा उसी अनुसार करवाई यह देखिए अब हमारे पास डोक्टर न देखिए अभी कोई जब तक डोक्टर डिकलेर नहीं कर सकता हम इस बारे में अभी तक कोई स्टेटमेंट देने के नहीं है हम मौजूद है मोका पर भी और यहां यह पिर्थला और यह दो फैर के असपास दो तीन बजी क्या सामने है सब दोनों देखिए जमीनी जमीनी वि देखिए पूरे मामने की जांच करने जो भी हुआ है जांच के बाद आपको सारी चीजें बताएंगे